Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, KP Energy Limited की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, जो कि हम लोग कवर करेंगे इस फाइनेंशियल ईयर एंडेड और, और क्वार्टर एंडेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। और प्लस कंपनी की ओर से टेन पैसे पर इक्विटी शेयर का फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है, जिसका अप्रूवल एनुअल जनरल मीटिंग में किया जाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फिनेंशियल रिजल्ट्स पे गाइस, और पहले हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। लैक्स में नंबर्स है। इनकम में 217.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 83.3 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में फिफ्टी वन हंड्रेड फिफ्टी वन करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों के इनकम में इंक्रीज करती हुई नज़र आ रही है। एक्सपेंसेस 183 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 70.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 128.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया quarter on quarter year on year में। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 34 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 12.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 22.5 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट है 24.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 9.2 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 15.4 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 3.73 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड के जो रिजल्ट पेश हुआ है ना, अगर हम देखेंगे तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश करती हुई नज़र आ रही है। तो अगर हम फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें तो इस बार इनकम है 485.5 करोड़ का और 23 में 442.3 करोड़ का इनकम है, जो कि इनकम में बहुत अच्छी ग्रोथ है। एक्सपेंसेस 408.1 करोड़ का, 23 में 377.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 77.3 करोड़ का, 23 में 64.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। नेट प्रॉफिट 58.3 करोड़ का, 23 में 43.9 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि इंक्रीज होता हुआ नज़र देखने को मिला है। ईपीएस कंपनी का है 8.73 रुपीज़ का, पिछले साल से बहुत अच्छी ग्रोथ है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट आया है कंसोलिडेटेड अगर देखिएगा तो क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, दोनों बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला है। Segment wise infrastructure development, power के सेल से फिर ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस सर्विसेज, इन तीनों से रेवेन्यू कंपनी जब जनरेट कर रही है, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग जंप देखने को मिला है। वहीं अगर हम स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम में 215.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 82 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 149.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 181 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 69.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 127.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि quarter on quarter year on year में इंक्रीज है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 34.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 12.3 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 22.3 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है।
नेट प्रॉफिट 25.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 9.2 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 15.7 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। EPS three point eight one rupees का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइज क्वार्टर कंसोलिडेटेड या स्टैंड अलोन बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। और उसके शेयर्स की बात करेंगे गाइज तो आज के दिन कंपनी के शेयर्स में अपर सर्किट लगता हुआ नजर आया, 390.3 रुपीज़ पर ट्रेड कर रही है और 5% का अपर सर्किट लगा है और बहुत ही स्ट्रॉन्ग थी। और गाइस अपर सर्किट लगने का रीज़न ही है कंपनी के जो है सो प्रॉफिट में इस बार बहुत स्ट्रॉन्ग जनरेट करना। ये प्रॉफिट नंबर से बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी पेश किया। अगर हम इसके शेयर्स की बात करेंगे तो देखिए अब इसमें जो प्रॉफिट जनरेट हुआ है यहाँ पे जो अपर सर्किट लगता है इसके बाद आप इसमें एंट्री ले नहीं सकते हैं, लेकिन हाँ अगर आप इसके होल्ड करना चाहते हैं guys medium to long term के लिए आप इसको होल्ड कर सकते हैं गाइज। बहुत ही अच्छी जो परफॉर्मेंस इस बार कंपनी पेश किया, चांसेस है कंपनी अभी कुछ दिन तक अपर सर्किट लग सकती है। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.